हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास मोटोरोला का कोई सा भी फ़ोन है और इसमें आपको Internet चल नहीं रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहला स्टेप, आपको एक बार चेक करना है आपने पूरी अपनी एमबी तो यूज़ नहीं कर ली है, यानी कि आपको आपके सिम से एक जीबी या फिर डेढ़ जीबी रोज़ की मिलती है, आपने वो तो नहीं यूज़ कर ली है। तो उसे चेक करने के लिए आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी है प्ले स्टोर से, जो आपको यहाँ पर बताती है कि आपने कितना एमबी यूज़ की हुई है। तो आपको उसे इंस्टॉल करने के लिए प्ले स्टोर में जाना है और ये ऐप इंस्टॉल करनी है, टुडेज़ यूजेज। ठीक है, सर्च करें और इसे इंस्टॉल कर लें। आपको अगर इसे इंस्टॉल करने नहीं आता है, सेटअप करने नहीं आता है, तो मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप यूट्यूब पे जाकर देख सकते हैं मेरा चैनल का नाम सर्च करके। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर सेटअप कर लेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपके नोटिफिकेशन में पता चल जाएगा आपने कितनी एमबी यूज़ की है। ठीक है, अगर अभी भी आपने पूरी डेढ़ जीबी या एक जीबी यूज़ नहीं की है, फिर भी Internet nahi chal raha hai, तो यहाँ पर अब सोल्यूशन की तरफ आते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और अब यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड Internet पे आ जाना है। यहाँ पर आप देख पाएंगे सिम कार्ड का ऑप्शन, इस पर आ जाएं। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर आपको अपना डेटा ऑन रखना है पहले तो। ठीक है, डेटा ऑन रखने के बाद यहाँ पर आपको डेटा पे क्लिक करना है और सेलेक्ट करना है जो सिम कार्ड में आपने रिचार्ज कराए हो। ठीक है, यहाँ पर आपने जो भी सिम कार्ड पे रिचार्ज कराया है उसे सेलेक्ट करना है। जैसे अगर एयरटेल पे कराया है तो एयरटेल को आप सेलेक्ट कर लें और अगर जियो पे कराया है तो जियो को सेलेक्ट कर लें। तो मैंने जियो पे सेलेक्ट कर लिया है। ठीक है, इसके बाद यहाँ से बैक आ जाएं और आपको यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क के ऑप्शन पे जाना है, इस पे क्लिक करें और जियो पे हमने सेट किया है तो जियो को सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पर डेटा रोमिंग के ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर अलाउ ऑल नेटवर्क कर देना है। ठीक है, ओके कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर, अ, वोल्टी को ऑन कर देना है। ठीक है, ये ऑन रहना चाहिए। एंड प्रिफर्ड नेटवर्क में आके आपको एल टी सेट करना है। अगर एल टी में आपका Internet nahi chalta hai तो आप टू जी या थ्री जी कर लें। कभी-कभी क्या होता है आपके वहाँ पर बराबर फोर जी नेटवर्क नहीं आता है, इस वजह से आप थ्री जी या टू जी पे सेट करके एक बार ट्राई कर लें। ठीक है, इसके बाद आपको सबसे नीचे एक्सेस पॉइंट नेम्स पे आना है और यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपका एपीएन सेटिंग रीसेट हो जाएगी डिफ़ॉल्ट में, ठीक है। पूरी तरीके से बैक आ जाए, अपने फ़ोन को रीबूट कर लें, चाहे तो पावर बटन से रीबूट कर लें या फिर यहाँ से भी आप रीबूट या रीस्टार्ट कर सकते हैं, यानी रीबूट यानी रीस्टार्ट, ठीक है। रीस्टार्ट कर लें। रीस्टार्ट होने के बाद जैसे ही आपका फ़ोन ऑन होगा तो आप अपना डेटा ऑन करें, डेटा यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं और इसके बाद आप चलाएं, आपका Internet चालू हो जाएगा। उम्मीद।